तो कैसे हो दोस्त मैं आसा करता हूँ श्यांदा तरीके से आप लोग अपने लाइफ को एंजोई कर रहे हो अपनी सेहत, फैमली और प्राई का धान काफी अच्छी से रख रहे हो आज हमारी कंट्री के लिए काफी बड़ा दिन है, हमारी कंट्री में जो सर्वो प्री माना जाता है वो है हमारा समीधान सब religion से उपर हमारी country में हमारा समिधान आता है हमारी country आज की date में इतने सारे religion और caste के होते हुए भी एक सही direction में हम लोग जो आगे बढ़ रहे हैं तो ये only हमारे समिधान की वज़े से यही समिधान हम लोग को equality, fraternity और एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं liberty जो की हमको provide कराता है यानि कि मिल जूल कर रहना जो हम लोग बोलने की आजादी स्वेतनता भाईचारा हमारी society में देखने को मिलता है उसका भी base आप लोग को इसी समिधान में देखने को मिलता है तो ये जो हमारा समिधान है हम लोग को एक way of life देता है कि किस तरीके से हम लोग अपनी life को lead कर सकते है और हमारी जो society है उसको हम लोग किस तरीकी society बना सकते है उसकी एक जलक आप लोग को इस समिधान में देखने को मिल जाती है हमारा समिधान world में सबसे बड़ा एक लिखित समिधान है यानिके लिखा हुआ constitution है आप लोगे पास में किताब हो सकती है एक किताब की form में constitution हो सकता है जो की लिखित constitution होता है अगर UK के अंदर आप लोग जाओगे समिधान डे के बारे में समिधान जो दिवस है वो 26 तो आप नवंबर को celebrate के जाते है इसका एक reason ये है जो कि सबसे main reason है आजी के दिन हमारी country में हमारे समिधान का एक छोटा जा portion implement किया गया था ताकि हमारे समिधान के चलते हमारी समिधान की कार्यकारी के चलते हमारा देश जो है वो एक सही direction में चल सके तो 26 नवंबर 1949 था वो year जिदिन हमारी country में कुछ portion हमारी country के समिधान का implement किया गया बाकि complete समिधान जो था वो 26 जनवरी 1950 में implement किया गया यह समिधान जो था यह constitution जिसको आप लोग बोलते हैं यह समिधानी हम लोग को fundamental right देता है यह समिधानी हमारी country बताता है कि government कैसे चलनी है यह समिधानी आप लोग किसी को भी साथ में आज केरी में कहीं पर भी जाकर कहीं भी रह सकते हैं कहीं पर भी जाकर आप लोग किसी भी तरीका अपना काम कर सकते हैं, कहीं पर भी जाकर आप लोग जमीन खरीद सकते हैं, अपना कोई वैपार कर सकते हैं, ये सारी जो चीजे हैं आप लोग को ये सम्विधानी प्रोवाइड कराता है, तो ये जो सम्विधान है इसके जो निर पहले आप लोगे सामने एक क्विज कोशन है इनको अटेम्ट किजे फिर जैसे आप लोग का डिसकसन आगे बढ़ेगा तो इनकोशन के आंसर आप लोग को मिलने स्टाट हो जाएंगे तो ये आप लोग को पूरा डिसकसन का एक ओवर्वी भी आप लोग इसको बोल सकते हैं हमारी कंट्री में अभी रिसेंड़ी टैंथ एडिसन येनके दसवा संस्क्रान नेसलन साइंस फिल्म फेस्टिवल का ये स्टार्ट किया गया वर्चुल मोड में 2017 में हमारी कंट्री में स्कीम इंप्लिमेंट की गई थी किसके तहत यहां पर ये स्कीम इंप्लिमेंट की गी है यही बेसिकली हमारी कंट्री में जो एगरी कल्चर इंडिस्टिवस को बढ़ाने का काम करती है अभी recently एक country है उस country में ये कौन सी country ये बताना है उस country की हेड कोन है जिनके द्वारा अभी जो women है यनके जो महिलाए है उनको senior management की post में अभी reservation देने की बात की जा रही है उनको quota mandatory provide कराया गया है अगर तीन particular जो management की post है किसी particular company में तो एक woman यनके एक औरत का होना आपर जरूरी ह तो कौन सी country के द्वारा ये provision अभी implement किया गया है 24th November each year हर साल हमारी country में यह आपर लचित दिवस के रूप में celebrate किया जाता है तो कौन से राजय में ये day celebrate हम लोग करते हैं अभी recently third global renewable energy investment meeting and expo जिसको reinvest के नाम से आप लोग जानते हैं ये इन्योगरेट कीगी किस के द्वारा और हमारी country में कौन सी ministry है जो इसको organize कराती है दो question होगे और इसकी theme क्या है ये भी important question आप लोगों से बन सकता है क्योंकि renewable energy पर काफी ज़दा focus दिया जा रहा है CCIM क्या है आपर ये एक statutory body है जो हमारी country में regulate करती है आयुरवेदा सिध्धा रोवा रिक्पा ये युनानी medicine जो जो particular body है इसका full form यानिके इसका नाम आप लोग को बताना है तो ये था quiz जो आप लोग को attempt करने है आईए अप discussion की और आगे बढ़ते है एक एक particular news देखेंगे अच्छे से attempt कीज़ेगा फिर वीडियो के end में आप लोग इनका answer बताएगा ओके काफी important news हैं आपर बात की जा रही है अभी recently Germany जो की European country है अगर map में आप लोग देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आप लोग को जर्मनी देखने को मिलेगा यह हो गया France और यह है अपनी प्यारी country अपनी country के साथ में compare करकर location को जरूर देखा कीजे तो यहाँ से अगर आप ल ruling coalition है उसके द्वारा बोला गया है जो government है उसके द्वारा बोला गया है कि mandatory quota दिया जा रहा है woman को management position के अंदर में किसी particular company में अगर तीन executive board है तो board है उसमें member है तो उसमें से एक जो member होगी वो महिला होगी यानि कि यह compulsory हाँ पर किया गया है और से पहले भी हाँ पर यह execution होना चाहिए executive board के अंदर में यह इनके 30% तो कम से कम महिला हाँ पर होनी ही होनी चाहिए तो यह जो final decision यहाँ पर लाया गया है तो second management positions act है उसके हिसाब से यहाँ पर cabinet के द्वारा इसको basically approval देने की कोशिस की जा रही है तो इसका मतलब कि जर्मनी में इससे पहले कोई provision नही होनी चाहिए पर लेकिन voluntary का मतलब होता है कि अपने इसाब से कर लो भाया तुम हमको pressure नडालना पड़े इनके जैसे मैं आप लोग को बोलता हूँ कि आज के अगर आप लोग को मैं बोलता हूँ कि question के answer आप लोग को attempt करने है नीचे तो यह voluntary होता है कोई compensation नहीं आप लोग क तो उससे क्या करते है बहुत कम लोग ऐसे थे जो कि आपर इसको provide कराते थे reservation को और इसकी वज़े से कोई ज़्यादे improvement देखने को नहीं मिला था तो अभी हाँ पर यह voluntary जो हटा दिया गया है अब mandatory कर दिया यह यह अब आप लोग को reservation देना ही देना पड़ेगा तो यह अभ प्रांस के ऊपर आप लोग यहाँ पर जर्मनी देख सकते हैं ठीक है तो यह होगी यहाँ पर जर्मनी तो काफी important European country है इधर नोर्ची हो गया ऊपर आएंगे तो इधर पोलेंड हो गया तो यह particular news हम लोग ने देखे आई अब next news के और चलते हैं काफी important news है आपर बात की जा यहाँ पर यह कि वर्चॉल है वर्चॉल का मतलब होता है कि यह ओनलाइन यहाँ पर इनोग्रेट की जाएगी और तीसरी global renewable energy investment meeting है यह एक्सपो है यहाँ पर यह हमारी country में जो वर्चॉली इनोग्रेट की जा रही है important बात यहाँ पर question बन सकता है कि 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 के दौरा इसको दौरा की जा रही है यह तो ministry of new renewable energy यानि कि एक तरीके से जो renewable energy है उसके दौरा इसको इनोग्रेट की इसको ऑर्गिनाइज करा जा रहा है 26 से लेके 28 नौम बर तक है आपर यह meeting आप लोग को देखने को मिलेगी theme काफी important है आपर reinvest summit की theme क्या है innovation for sustainable energy transition transition का मतलब होता है एक phase से दूसरे phase में जाना यानि कि आज की rate में हम लोग koila use करते हैं आज की rate में हम लोग दूसरा इंधन use करते हैं तो उससे transition करना है हम लोग को renewable energy वो energy जो कभी खतम ना हो वो energy जो environment को नुकसान ना पहुचा है वो energy इसको हम लोग सस्ता बना सकें और जिससे हम लोग proper way में दूसर country के उपर dependency नहीं रहती है only environment के उपर dependency रहती है अगर अपना environment हम लोग अच्छा रखते हैं अपनी जो basically जिस area में हम लोग रहते हैं उस area को साथ सुतरा रखते हैं तो ये काफी अच्छी चीज़े कि ये सारी चीज़े एक अच्छी direction में होती ही नजर आएंगी next important news आप लोग के सामने बात की जारी है national science film festival के बारे में national science film festival basically एक तरीका festival है जहाँ पर हम लोग science को जनता तक पहुचाने की कोशिस करते हैं एक तरीके science को popularize करने की कोशिस करते हैं इस particular festival के थुरू तो सीधा सीधा मतलब हो गया कि कौन सी ministry के अंटर में आता है तो यहाँ हाँ पर विज्ञान जो परसार है basically एक autonomous agency है department of science and technology के अंदर तो ministry of science information जो ministry of science and technology है उसके अंदर आप लोग यह सारी चीज़े देखने को मिलेगी है और यह science popularization एक endeavor है यानिक एक तरीके science को कैसे हम लोग popular बना सकते हैं उसका यह एक program है जो कि हमारी country में जो भी हाँ पर professional है इ तो यह एक dindirect way का तरीका है science को जनता तक पहुचाने का आप लोग ने बचपन में सुना और क्या बनना चाते है तो कोई बोलता है engineer बनना चाता है कोई doctor को scientist कोई इस तरीके से बोलते हैं तो उसमें से क्यों बोलते हैं वो क्योंकि उसके बारे में थोड़ा बहुत जानते ह तो अगर जादे से ज़दे लोग इसके बारे में जानेंगे समझेंगे, तो फिर वो इन चीजों को understand कर पाएंगे और implement में कर पाएंगे, तो ये important news है, next important news यहाँ पर बात की जारी एक particular personality के बारे में, जो direct question आप लोगों से बन सकता है, सर छोटू राम जी, सर छोटू राम जी को उनकी बर्थ anniversary पर हमारी कंट्री के प्रैमिस्टर मोदी जी के द्वरा ट्रिब्यूट दिया गया, तो छोटू राम जी थे कौन, छोटू राम जी जो थे यहाँ पर, इनका time duration 1881 से लेके 1945 तक रहा, एक काफी important politician थे हमारी कंट्री मे कोई आवाज ने उठाता है, उसके बारे में आवाज उठाने के लिए जाने जाते हैं, बर्थ जो नेम है, वो है राम रिचपाल, और इसी के साथ में popularly इनको बोला जाता था है आप दीन बंदू, दीन बंदू और इसी के साथ में अगर बात करें, इन उर्दू इनको यह राबरे आजम, तो इस तरीके से यह सारे इनी के नाम थे, अगर कोई आप लोगों से एक्जाम में पूछे कोन थे, तो वैसे नूर्मल इनको छोड़ू राम के नाम से जानते हैं, राम जो इनका में नाम था, राम रिचपाल, दीन बंदू के नाम से इनको वैसे पकारते तो ऐसे हमारी कंट्री में टोटल मिला का 28 प्रोविंस है, यानि कि 28 राज्य होगे, ऐसे आप लोग अंडरस्टैंड कर सकते हैं, नेक्ट इंपोर्टेंट जो न्यूज है, आप लोग के सामने हापर बात की जारी है, फूड प्रोजेक्ट के बारे में, फूड प्रोजेक् प्रोजेक्ट करने को इसकी जारी है कि कैसे अग्रो प्रोजेक्ट क्लस्टर बना सकते हैं, यानि कि एक ऐसा धाचा क्रियेट कर सकते हैं, जहाँ पर अग्रिकल्चर के प्रोजेक्ट है, उनके प्रोजेक्ट करकर बनाया जा सकते हैं, तो जैसे मेगा फूड पार के बारे म तो सब्सक्राइब करें पिर सांद बाध के यह अरी इसको इंप्लिमेट करने के बात पर किया लिए इनके त्रेशन कीौ पर इंप्रोश्चर के बारे में हम लोगों ने बात की तो यह नहीं के कहने का मतलब यहां पर यह है food producer हो गए इस तरीके से हम लोग को लेकर चलने आज केट में गाएं भैस की बारे में बात करें हमारी country में सबसे ज़ाद है live stock आप लोगो population का देखने को मिलेगा सबसे ज़ाद है जो जानवाल है हमारी country में है largest producer of milk भी हमारी country आज केट में आप लोग को देखने को मिलती है second largest producer है हम लोग fishery, fruit, vegetable and जो दाले हैं उनके अंदर अगर आप लोग जाएंगे बहुत large scale पर हमारी country में काम कियाता है पर लेकिन कई सारी problem भी हैस के साथ में हमारी country में एक अच्छी market नहीं है जहाँ पर हम लोग अपने product ले जाकर बेश सकें हमारी country में cold storage stand की facility धंक से available नहीं है हमारी country में जो बिचोलिया है वो ज़्यादे चीजों को लेकर चल जाते हैं किसानों को उनका profit proper way में नहीं पहुँच पाता है हमारी country में environment के हिसाब से अगर हम लोग बात करें तो कहीं न कहीं काफी large scale पर हमारी country की जो agriculture है वो monsoon के ओपर depend रहती है ये भी बहुत बड़ी problem है तो अगर कुछ दिक्कत लिखने के लिए आजए तो ये कुछ problems है जो आप लोग तो ये सारे जो point है अगर कुछ answer लिखने के लिए आता है आप लोग को किसानों को कैसे empower कर सकते है अगरी culture को कैसे अप लोग अच्छे level पर ले जाया सकते है तो ये कुछ point है जो direct आप लोग इनको include कर सकते है अपने answer writing में ठीक है तो ये थी यहाँ पर इसके बारे में news next important news देखते है next important news यहाँ पर बात की जारी हमारी country में Indian coast guard के बारे में जिस तरीके से हमारी country में air में air force है land पर आप लोग army देखने को मिलेगी पानी में normally navy देखने को मिलती है पर जो coastal area है coastal area की जो मैं आप लोग से बात कर रहा हूँ तो आप लोग इसको देख सकते है हमारी country में coastal area के राज्य है total मिलाकर 9 राज्य है coastal area के तो यह island इसको पहले हाँ पर थिन्या यू आइलेंड के नाम से हम लोग जानते थे यहाँ पर recently अभी एक tanker था जो की काफी एक जो tanker था जिसके अंदर यहाँ पर भी problem देखने को मिली failure की वेसे हाँ यह लगा कि यह particular इस island को जाकर नुकसान पहुचा सकता है तो इसको यहा आप लोग देखिए कहाँ पर है यह island exactly तो आप लोग देख सकते हैं तो यहाँ पर आप लोग इसको देख सकते हैं कार निकोबार के नीचे लिटिल जो निकोबार है उसको उपर देखने को मिलेगा ठीक है लिटिल अन्दमान यहाँ पर हो गया तो इस particular location को आप लोग understand कर स एकजेक्ट लोकेशन यहाँ पर जो island की आप लोग देख सकते हैं कहां भाग यह इधर आ जड़ा एगजेक्षा ठीक है तो यह जब मशर्ण दिखाता हो तो कुछ नहीं चलिए एक हादसे काम नहोता है तो उसकी वेरी से फिझल जाता है कैसे बार तो यह exact है आप लोग साम तो इसके चलते हैं पर यह अभी न्यूज में था, तो निकोबार आइलेंड के बारें बात की जा रही है, यहाँ पर निकोबारी ट्राइब और इसी के साथ में माइग्रेटेड जो तमेलियन कम्यूनिटी है, वो भी हाँ पर आप लोग को देखने को मिल जाते हैं, रबर प्लांटेशन की खेती हाँ पर की जाती है, इसी के साथ में अगर कुछ बाते करें आपर, यह हैं आपर सैस्तरी स्रीमाओ, सैस्तरी स्रीमाओ, यह हैं आपर बंदर पोक्रियाल जी, तो इनके द्वारा 46 online AICTE, यहनिके All India Council of Technical Education, Training and Learning, जो यहाँ पर basically faculty है, उसके लिए प्रोग्राम जो हमारी country में लौंच के गया है, ताकि teacher को higher education के लिए तयार किया जा सके, देखिए teacher अगर सही level पर तयार हो जाए ना, तो बच्चों को पढ़ाना असान हो जाता है, अच्छी quality के teacher अगर मिल जाते हैं, जो बच्चों को understand करते हैं, तो वो काफी अच्छा मुद्धा आप लोग यहाँ पर देखने को मिलता है, तो good quality of education if you wanna improve in our country, then you have to increase the quality of the teacher, अगर teacher की quality improve हम लोग कर पाएंगे, तब हम लोग एक सही direction में अपनी country में जो बच्चे ह उनको भी एक सही direction में हम लोग improve कर पाएंगे, तो यह काफी जद्ध है जरूरी है, तो यहाँ पर All India Council of Technical Education इस particular काम को कर रही है, तो अच्छी quality technical education provide country में कराए जाएगी, तो इसके चलते IITs जो हमारी country में है, ट्रिपल IITs जो हमारी country में है, NITs जो भी हाँ पर यह सारी universities पर रही है, Prime Minister Niren Modi के द्वारा tribute पे किया गया है, आपर लचित, लचित यहाँ पर इनका पूरा नाम है आपर लचित बोर पहनुमंग, ठीक है, तो इनका नाम आप लोग याद रखिये है, इही के नाम पर यहाँ पर यह day celebrate किया जाता है, आसाम के अंदर, आखिर इनके जो 1671 में, यह एक battle का नाम आप लोग याद रखिया है, जिसका नाम था है, आपर सराइग घाट, तो सराइग घाट की जो battle थी है, आपर इनके द्वारा, attempt किया गया था, मुगल आर्मी को force करने के लिए, ताकि वो यहाँ पर entry नहीं कर सके, खासकर आसाम के अंदर में, ठी अचित दिवस के रूप में celebrate किया था, तो आसाम के leader थे यह, नोर्थ इस से later अगर कोई भी question आप लोगा बनता है, तो इस तरीकी personality के बारे में, आप लोगों से कई बार पूछ लिया जाता है, तो confused नहीं होना चाहिए, इसके बारे में idea जरूर रखेगा, तो इता टोटल अप लोगों ने इसको अच्छे से enjoy किया होगा, सबसे पहले हम लोगों ने अपने समिधान दिवस के बारे में काफी detail में जाना, एक particular country जिसका नाम है Germany, उसके बारे में हम लोगों ने detail में समझा, आपर एक rule के बारे में बात की, हमारी country में renewable energy के बारे में बात की जा रही ह वो चीजे हम लोगों ने समझी, एक particular personality के बारे में जाना, जो कि North East से related है, नाम है इनका लचित बोर्फुकन, ठीक है, अगर आगे हम लोगों बात करते हैं आपर, तो next हम लोगों ने जहाँ पर focus किया, ये basically, ये एक important, छोड़ी सी एक news है आपर, जो कि हम लोगों ने आपर post graduate program के लिए तयार करना है, उसके बारे में information देती है, तो एक तरीका notification है, clear definition यहाँ पर provide करा रहे है, 58 जो surgical procedure है, post graduate scholar, जो यहाँ पर हुनको basically इसके अंदर training provide करा जाएगी, और ये आने वाले time में, आज की डिड़ में, आयुरवेदा के field में भी हमारी country में doctor है, वो अच्छे in Ayurveda, ये एक किताब भी है आपर, जो यहाँ पर, ये किताब जो है, ये edited के गए है, आपर professor DP कुल करने, ठीक है, तो इसके बारे में आप लोग याद रखेगा हलका सा, ये हाँ पर हम लोगों ने छोड़ी सी एक news थे, ठीक है, आगे अगर बात कुरूं तो Indian Coast Guard के बारे में जाना, और next जो news हैं आपर, ये हम लोगों ने समझी, निसांग, पोकरियाल जी के द्वारा, Education Ministry के बारे में, देखे होता क्या है, कई बार news जो है, वो इसलिए छुड़ जाती है, तो ऐसी प्रोलम कई बार देखने को मिलती है, ठीक है, चलिए कोई नहीं, जल्दी ही पहना आएगा हाथ में, अगर बात करते हैं आपर आज के quiz के बारे में, तो सबसे पहले आप लोगों को ये बताना है, कि ये जो हैं पर हम लोगों ने बात की, विग्यान जो परसार है, किस के अंदर में आता है, इसी के साथ में हाँ पर बात की जा रही है, ये creation of infrastructure for agro processing cluster, तो हैं लोगों को बताना है, नेक्स्ट हम लोगों ने हाँ पर बात की, ये है जो ruling coalition है, किस country की जिसके दोरा अभी हाँ पर women के लिए reservation की बात की गिए, 24th November लचित दिवस के रूप में किस राजय में celebrate किया था है, किस के दोरा global renewable energy investment meeting expo के हाँ पर inaugurate किया गया, और ये किस ministry के under में ह आपर काम चल रहा है, और इसकी theme क्या है, ये बताना है, CCIM क्या है, जिसके बारे में end में हम लोगों ने discuss किया था, इसी के साथ में आए कल का थुड़ा revision कर लेते हैं, International Day of Elimination of Violence Against Women, ये हम लोगों ने बात की, तो इसकी theme आप लोगों को बतानी थी, former Chief Minister कौन से राज्य की ज को appoint कर सकता है, Chief Justice of India और Governor के साथ में consult करके, 160 जज़ है एक particular high court के अंदर, कौन सा high court है, सबसे बड़ा high court है हमारी country में, total 25 high court है हमारी country में, आज की date में, Union Minister of Education और जो virtual जो हमारी country में बीन के द्वारा, लौंच किया गया था, आप लोगों हैं आपर ये बताने हैं, कि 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 पर particular award के बारे में आप लोगों से पूछा गया था, question के answer है आपर orange the world, orange basically women empowerment के लिए use किया था कि उनके खिलाब कोई violence न हो सके, तो fund response, prevent and collect ही हम लोगों ने discuss किया था, आसाम के बारे में बात करें, तो हैं आपर तरून गो गई, Chief Justice के बारे में हम लोगों ने जा था, उमांग F high court, सबसे बड़ा high court और पुराना काफी high court हमारी country में, total 25 high court है हमारी country में, लीलावती award के बारे में हम लोग ने जाना था, और इसकी theme जो है, वो है woman empowerment, तो ये था total आज का discussion में आसा करता हूँ कि आप लोग ने श्यांदार तरीके से इसको enjoy किया है, तो इसी तरीके से चीज